Hi everyone, I am advocate Sapna Kaushik और आज हम बात करने वाले हैं कि अगर कोई रोमांटिक रिलेशनशिप में शारीरिक संबंध बनाता है और शादी नहीं हो पाती तो क्या ऐसे में रेप यानी कि बलात्कार का केस बनता है या नहीं। आज हम इस पर डिटेल में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले एक और इंपॉर्टेंट बात कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल या पेज लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले पेज या चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम आपको ऐसे ही लीगल अपडेट्स दे सकें। रिसेंटली इलाहाबाद हाईकोर्ट ने अपने एक जजमेंट में कहा कि लव अफेयर के दौरान लंबे समय तक बना शारीरिक संबंध रेप के दायरे में नहीं आता, भले ही पुरुष किसी किसी कारण से महिला से शादी करने से इनकार कर दे। हाईकोर्ट ने ये टिप्पणी उस मामले की सुनवाई के दौरान की जिसमें रेप के आरोपी ने अपने खिलाफ दर्ज मामले को रद्द करने की मांग की थी। इस पर हाईकोर्ट के जस्टिस अनीश गुप्ता ने कहा कि आरोपी और पीड़िता के बीच लंबे समय से संबंध थे और पीड़िता के साथ-साथ उसके परिवार वालों को भी इस रिश्ते के बारे में पता था, इसलिए इस रिश्ते के टूटने के बाद इसे दुष्कर्म नहीं माना जा सकता। कोर्ट ने यह भी कहा कि आरोपी और पीड़िता 15 साल से एक दूसरे को जानते थे और 8 साल से भी ज़्यादा लंबे वक्त से शारीरिक संबंध उनके बीच बन रहे थे। इसमें पीड़िता की सहमति थी और उसकी इच्छा के खिलाफ कुछ नहीं था। दरअसल बात 2008 की है, तब संत कबीर नगर की रहने वाली लड़की की मुलाकात गोरखपुर के रहने वाले जियाउल्लाह से हुई। दोनों की मुलाकात पीड़िता की बहन की शादी में हुई थी। मुलाकात के बाद दोनों में बातचीत बढ़ गई और प्यार हो गया। परिवार वालों की सहमति से जियाउल्लाह उससे मिलने संत कबीर नगर आता जाता रहता था और इस दौरान 2013 में दोनों के बीच शारीरिक संबंध बन गए। लड़की के परिवार वालों ने जियाउल्लाह पर शादी का दबाव बनाया, लेकिन उसने शादी करने से मना कर दिया। इसके बाद लड़की ने संत कबीर नगर थाने में जियाउल्लाह के खिलाफ रेप का केस दर्ज करवा दिया। हालांकि अब इलाहाबाद हाईकोर्ट ने जियाउल्लाह के खिलाफ दर्ज दुष्कर्म का मामला रद्द कर दिया है। कोर्ट ने माना कि अगर लंबे समय तक शारीरिक संबंध बनते हैं तो उसे दुष्कर्म के दायरे में नहीं लाया जा सकता। लेकिन फिर रेप का केस कैसे लग जाता है ऐसे मामलों में जहां पर रोमांटिक रिलेशनशिप में शारीरिक संबंध बनते हैं, या किसी सेक्सुअल इंटरकोर्स को रेप कब माना जाएगा? इसका जिक्र आईपीसी के सेक्शन 375 में किया गया है। इसमें सात ऐसी परिस्थितियों के बारे में बताया गया है जब सेक्सुअल इंटरकोर्स को रेप माना जाएगा। पहली, महिला की इच्छा यानी कि उसका मन नहीं है फिर भी संबंध बनाया गया तो इसे दुष्कर्म कह सकते हैं। या महिला की सहमति के बिना ही उससे संबंध बनाया गया, मतलब उसने मना कर दिया फिर भी आप संबंध बनाते हैं तो इसे दुष्कर्म माना जा सकता है। या महिला को मौत या नुकसान पहुंचाने या किसी और का डर दिखाकर उससे कंसेंट ले ली और फिर रिलेशनशिप बनाई तो भी ये दुष्कर्म है।
अगर किसी महिला से शादी का झांसा देकर उससे शादी का प्रॉमिस किया, शादी का वादा किया और तब संबंध बनाए तो भी उसे रेप माना जाता है। या फिर तब शारीरिक संबंध बनाए जाते हैं जब वो महिला, जब उस महिला की मानसिक स्थिति ठीक नहीं थी, या फिर उसे कोई नशीला पदार्थ दिया गया हो, या फिर महिला से सहमति देने के नतीजों को समझने की स्थिति में ना हो, यानी कि उसे पता ही ना हो कि वो शारीरिक संबंध बना रही है। ले, या फिर लड़की की उम्र 18 साल से कम है तो भी उसे दुष्कर्म माना जाएगा, चाहे उसने अपनी कंसेंट दी या ना। या फिर ऐसे संबंध बनाए गए जब वो महिला you know consent देने की स्थिति ही में ही नहीं थी, यानी कि वो डिप्रेशन में थी, उसे होश नहीं था या वो बेहोश थी, कोमा में थी, अगर ऐसे टाइम पर उसके साथ शारीरिक संबंध बनाए गए तो इसे भी रेप माना जाएगा। तो ये कुछ परिस्थितियां हैं जिसमें रेप का केस लग सकता है। तो अगर आप किसी भी रोमांटिक रिलेशनशिप में हैं, किसी के साथ अगर आपके संबंध हैं, तो आप शारीरिक संबंध बनाते हुए थोड़ा सतर्क रहे। महिला की कंसेंट के बिना कभी भी उनके साथ संबंध ना बनाएं। आपका इस कानून पर क्या कहना है ये भी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि लव अफेयर में यानी कि लड़कियां अपनी मर्ज़ी से संबंध बनाती हैं और बाद में लड़कों के ऊपर केस लगा दिए जाते हैं या परिवार वाले ज़बरदस्ती उनके ऊपर रेप का केस लगा देते हैं। इसलिए आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएं क्या आपके साथ या आपके आसपास कहीं ऐसा हुआ है, और आप किन और मुद्दों पर वीडियोस चाहते हैं वो भी हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।